Hello guys, how you all, greeting from Mister R. कैसे हैं आप सभी? सो बेसिकली जो है बहुत सारे बच्चों को जो प्रॉब्लम आ रही है, उनका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो है उनको मेल के थ्रू नहीं मिल रहा है, ठीक है। बेसिकली ये इस वजह से होता है कि जब आप लास्ट डे पे रजिस्टर करते हैं, ठीक है, या फिर उससे पहले करते हैं, जैसे अभी लास्ट डेट गई है वो गई है जनवरी thirty first two thousand twenty two, ठीक है। सो उससे पहले एक दिन पहले भी जो है क्या हो जाता है, इंस्टीट्यूट की साइट पे रश हो जाता है, जिसके थ्रू जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको मेल के थ्रू मिलना चाहिए था वो नहीं मिलता है, या फिर कुछ डिले हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए जो है आपको करना क्या है, जो आपकी फ़ी रिसिप्ट होती है, ठीक है, इस तरह की कोई फीस रिसिप्ट होगी, ठीक है, यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो इस तरह की कोई फीस रिसिप्ट होगी, ये तो बेसिकली एग्जामिनेशन फीस है, बट जो रिसिप्ट होती है, कोई भी आप पेमेंट करते हैं ICSI को, ठीक है, तो उस इस तरह की कोई जो है रिसिप्ट जनरेट हो जाती है, ठीक है, जो आपने फी की है। तो इसमें हम चेक करेंगे कि कहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है और कैसे आप जो पासवर्ड है वो जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको चेक क्या करना है, यहाँ पे अगर आप चेक कर पा रहे होंगे membership registration number, reference number, तो यहाँ पे बेसिकली सेवनटीन डिजिट का, सत्रह डिजिट का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है विद स्लैश, ठीक है। यहाँ पे अगर आप चेक कर पा रहे होंगे एच क्यू स्लैश, तो ये स्लैश मिला करके जो है सेवनटीन डिजिट का होता है, तो वो जो है आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको जो है यहाँ पे शो हो गया तो आपको कोई दिक्कत, घबराने वाली बात नहीं है, आपका सक्सेसफुली जो है रजिस्ट्रेशन हो चुका है, ठीक है। अब आपके पास जो है रजिस्ट्रेशन नंबर और जो आपकी यूजर आईडी होती है वो एक ही होती है। अब हम चेक करते हैं कि इसको फॉरगेट पासवर्ड या फिर आप जो है नया पासवर्ड कैसे बना सकते हैं। तो सिंपल सा आपको करना क्या है, smash dot I C S I dot E D U की साइट पे जाना है, ठीक है। यहाँ पे ये जो पोर्टल है वो स्टूडेंट पोर्टल है, स्टूडेंट पोर्टल पे आप लॉगिन करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे यूजर आईडी और पासवर्ड, ठीक है। इस तरह का जो है सेवनटीन डिजिट होगा। आप एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में हैं तो दो नंबर होंगे, ठीक है, मतलब दो स्लैश होंगे। तो यहाँ पे अभी कुछ नहीं करना है, फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपनी user I D, user user I D जैसा मैंने बताया आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ही होता है, ठीक है। यूजर आईडी आप पुट करेंगे, ठीक है, और वेरिफिकेशन नंबर पुट करेंगे, ये वाला सबमिट करेंगे तो आपको एक ओटीपी जनरेट करने के लिए बोलेगा, बट कोई भी ओटीपी नहीं आता है। सिंपल सा जो है आपको सबमिट करना है without enter any type of O T P, ठीक है। कोई भी ओटीपी सबमिट नहीं करना है क्योंकि नहीं आता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो आपको जो है पासवर्ड जनरेट करने का दो ऑप्शन मिल जाएगा। आप अपना पासवर्ड कैसे रख सकते हैं, जैसे user at the rate one two three four, Delhi at the rate one two three four, India at the rate nine eight six seven, कुछ भी रख सकते हैं, बट फॉर्मेट जो है सेम रखिएगा। अपना नाम एट the rate और नंबर आप रख सकते हैं। तो जैसे आप जो जो यहाँ पे डायलॉग बॉक्स आ जाएगा कि your password has been successfully generated, इस तरह का कुछ जो है डायलॉग बॉक्स जो है वो जनरेट हो जाएगा। Then आप इसको कट कर लेंगे और अपना यूजर नेम या रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल लेंगे, पासवर्ड जो आपने अभी बनाया है वो यहाँ पे डाल लेंगे और वेरिफिकेशन कोड डालकर सबमिट करेंगे। So you would be able to successfully log in your Smash portal और आपका स्टूडेंट अकाउंट, ठीक है। अब इसके बाद जो है आपको एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है, उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। वीडियो को जो है डिस्क्रिप्शन लिंक से लेकर जाके चेक कर लीजिएगा कि उसके बाद क्या चेक करना होता है। एप्लीकेशन स्टेटस में पेमेंट डन का ऑप्शन का मतलब क्या होता है, उसके बाद जो है कैसे कैसे जो है आपको अपनी स्टडी मटेरियल मिल जाएंगी, तो सबके ऊपर भी जो है ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो एक बार जाके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। सो I hope जो है आपको कुछ समझ में आया होगा। इसी तरह के जो प्रॉब्लम है उनको सॉर्ट आउट करने के लिए जो है चैनल के साथ जरूर बने रहेगा। टेलीग्राम पे नहीं है तो वहां पर भी आएगा, I C S I live update करके आपको मिल जाएगा। सो मैं आपको मिलता हूं नए अपडेट फ्रॉम I C S I, जो भी नया अपडेट आता है सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।